एक खिलाडी के रूप में मैं चाहूंगा कि हर भारतिय स्वस्थ और चुस्थ रहे तंबाकु स्वास्त्य और तंदुरुस्ती को नुकसान पहुचाता है सभी तंबाकु पदार खतरनाक और घातक है अगर आप स्वस्थ और तंदुरुस्त रहना चाहते हैं तो तंबाकु से दूर रहे मैं रहता हूँ आपको भी रहना चाहिए आईए तंबाकु के सामने दीबार बनकर खड़े हो खैनी, गुटका, तंबाकु, पान, पान, मसाला हमारे देश की बहुत बड़ी समस्या है इनका सेवन मू के कैंसर का प्रमुक कारण है इस मरीज को जीब का कैंसर है और हमें इसका ध्वनी यंत्र निकालना पड़ा अब सब भगवान के उपर है रेखा की जीब और निचला जबड़ा हमें निकालना पड़ा तंबाकु परिवारों को उजार देता है अब हमें जीवम्रित तयार करना होगा जो एक तरल खाद है और थोड़ी सी फसल उगने के बाद इसे पानी में मिश्रन करके देना होगा जिससे जमीन में मौजूद किटाणू जागरित होंगे और जमीन को जादा उपजाओ बनाते है और अंदर सोवे केंचुए भी जागरित हो जाते है जो जमीन के लिए बहुत ही उपयोगी होते है और हमें इसे फसल की एक सीजन में चार बार देना ज़रूरी है यह पनी डालो गोबर हां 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 डालो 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 बस बस गुड़ दीजिए गव मुत्र दीजिए बस आटा दीजिए थोड़ी सी मिट्टी दीजिए यह जीवम्रित एक बैक्ट्रियल द्रव्य है और उसे जमीन में डालने से जमीन में मौजुद खनीच तत्व को विखदित करके रसायन स्वरूप में पौदे तक पोचता है तीन दिनों तक हमें इसे सुब़ शाम हिलाना होगा फिर हमारा जिवम्रित तयार वा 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 अरे क्या कर राया भाई तु अरे इर्तेश आओ भाई आओ इस तरफ कैसे आना हुआ बस जानने आया हूं कि तेरे दिमाग में क्या चल रहा है कुछ नहीं भाई क्या चल रहा होगा नहीं कुछ तो चल रहा है और हाँ, तुम तो जानते ही हो, अपने पूरे गाउ में पेस्टिसाइट्स और फर्टिलाइजर्स मेरी ही कमपनी मोहाया करती है और कमपनी की ओर से मुझे टार्गेट भी मिलता है और तु यहाँ आकर गाउवालों को रसाइनों का उपियोग ना करने के लिए कह रहा है तु क्यों मेरे पेट पे लात मार रहा है, कुछ तु दूसरों के बारे में सोच रुटेश, यह हम दोनों के बीच की बात नहीं है यह लंबए समय की बात है बाकि मेरे तुमारे पेट पे लात मारने के बारे में तो सोच भी नहीं सकता तो तुने यह जो शुरू किया है, तुझे लगता है कि इससे मुझे कोई फरक नहीं पड़ेगा पड़ेगा, फरक तो पड़ेगा तुमसे ज़्यादा तुमारी कमपनी वालों को ज़्यादा फरक पड़ेगा तु तो मालिकी छोड़कर सिर्फ नौकरी कर रहा है पर तु ये तो सोच ये केमिकल वाली फसल खाकर लोगों का क्या हाल हो रहा है जो बिमारियों के नाम भी नहीं सुने थे वो सब बिमारी आज पैदा हो रही है ये सब केमिकल के कारण और मेरी लड़ाई इसके खिलाफ है और तु तो मेरा भाई है यार और तु ये सब नौकरी वकरी छोड़कर अपने पिताजी के साथ खेती में लग जा और तु अपने पिताजी के साथ होगा तो उन्हें जैविक खेती में कोई तकलीफ नहीं होगी वा, क्या बात है तू खुद तो दिल्ली जा रहा है एक मेना पूरा होने के बाद गुलामी करने और मुझे नौकरी छोड़ने की सला दे रहा है भाई, काश तू मुझे समझ पाता चल रहने दे तू अपना काम कर और मुझे अपना काम करने दे अब हमें हमारी फसल को किटाणूओं से बचाने के लिए अलग-अलग प्रकार की दवाईया बनानी पड़ेंगी ये दवाईयों के अलग-अलग प्रकार है जैसे कि निमास्त्र, ब्रह्मास्त्र, अगनास्त्र और फूग नाशक दवाईया निमास्त्र है रस्च उसमे वाले किटाणूओं के लिए ब्रह्मास्त्र जो है वो अपनी बड़ी इल्या और किटाणूओं के लिए जबकि आगनास्त्र है वो कपास और फ़ल में मौझूद इल्लिया और बड़े किटानूओं के लिए अब हमें निमास्त्र जन्तुरोदक दवाईया बनाने के लिए सो लिटर पानी, पाच लिटर गव मूत्र, एक किलो गोबर और पाच किलो नीम की जरूरत पड़ेगी पानी डालिये गोबर लेलो पां सरी गोब भून व करना के लिए तेला जालत अर खाफफगक रभू Самवेगक ड़िए गव मुत्र दीजिए नीम दीजिए जैविक खेती में फसलों को किटानों से बच्चाने के लिए अलग-अलग प्रकार की दवाईया बनाई जाती है वो मुडबुत तरीके से किटानों को मारने के लिए नहीं बलकि उसे रोकने के लिए इसका उप्योग किया जाता है और उसका मुख्य सिद्धान्त ये है कि हमारे पोदे का जो स्वाद है उस स्वाद का टेस बदलना और खेत के वातावरण में दुरगंद फैलाना इस सिद्धान्तों के कारण हम हमारी फसल को नुकसान होने से बचा सकते हैं इस मिश्रन को हमें शाम को एक बार हिलाना पड़ेगा और चोबीस कंटे में हमारी दवा ही तैयार ले जाओ रासायनिक खादोर हाइब्रीड बीज कांती रामला ले जाओ अब हम छास आमरेद बनाएंगे जो हमारी जमीन के खराश दूर करने में उप्पयोगी साबित होगा इसे बनाने के लिए चाहिए हमें पाच लिटर छास, धाई किलो डेसी गुड और हमें सो लिटर पानी चाहिए होगा पानी डालिए छास डालिए डालिए गोड दीजिए डालिए इस चाहसामरित में गुड डालने से चाहस में मौजूद खटे जिवानों की बड़ोतरी होगी और चाहसामरित का खटापंड बढ़ेगा जिससे ये खटापंड जमीन की खराश को कम करेगा अब इस मिश्रण को हम सुबर शाम पाच दिन तक हिलाएंगे और बन जाएगा छास अमरित अरे क्या हो गया खंटिका को क्यों हुआ खंटिका को क्यों क्यों करिया गई देखा आपने अच्छे इसका कैसे कर सकते हैं तक्रिफे तो सबको होती है बहुत गलत हुआ बहुत गलत हुआ ख़गानी तक कात्रा का ऐसा कुछ कर सकते है इसके घर वह दो को मालू उपड़ेगा तो क्या है इसके लिए भी ने भी ने सुचा इसका करेंगे अग्वान उनके आत्मा को शायती बेर हिमत से काम लेते तो अग्वान देखो तो सही सर्पन जी ओ सर्पन जी आँ बोलो ना क्या बात है कांती पाय ना उसने आत्मा गद कर लिया क्यों क्या हुआ वो आपकी दुकान में से जो दवा ली थी पेस्टी जाइस दवा वो डूबली के डाले और वो दवा से उनकी सब फसल का नुकसान हो गया कांती पाय ने क्रुशी बेंक में से लोन भी ली हुई थी इसलिए करज में डूबे थी इस चिंता के कारण उन्होंने आत्मा गात कर लिया यह तो होता ही रहता है इंसान को जब मरना लिखा होता है ना तभी उसकी मौत होती है इन सब के लिए मेरी दबाईयों का कोई कुसूर नहीं है मेरी दुकान से तो डूपलीकेट दबाईयां मिल ही नहीं सकती चल चल कामकर कामकर देख हमें अभी कंपनी वालों के पास माल भी जमा करवाना है चल जा सरकार से कांधी को कुछ महावजा दिलाना पड़ेगा वरना कहां वाले कलत समझेंगे अब हम बनाएंगे बीजामृत बीजामृत का पट बीच पे लगाने से बीच जल्दी उखता है और उसे कोई फूग भी नहीं लगती और इसे बनाने के लिए हमें पाच किलो गोबर पाच लीटर गव मुत्र, धाइसो ग्राम चुना और बीस लीटर पानी चाहिए होगा पानी डालिए गोबर डालिए चुना दीजी चुना डालिए गव मुत्र दीजे डालिए इस विजामुरुत में इस्तमाल होने वाले गोबर, कलीचुना और गव मुत्र ये तीनों चीजे जन्तुरोदक है गोबर और गव मुत्र में किटानू और फंगस को रोकने वाले तत्वा मौजूद है बीच पे ये पट लगाने से बीच को नुकसान पोचाने वाले किटानूओं को रोकने का ताम करता है और इस मिश्टन को हमें शाम को एक बर हिलाना पड़ेगा और चोविस घंटे बाद हमारा बीजामृत तयार हो जाएगा वाँ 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 बिटा कांती की तरह सभी इंसान बहुत ही परिशान है इस रासानी खेती से उससे भी ज्यादा कर्स की वज़ा से मस्टर जी मेरी इच्छ है कि सभी किसान कर्स से मुक्त हो जाए तुम जिस तरह से मेनद कर रहे हो ना बेटे लगता है कि तुम्हारा सब्ता बहुत दूर नहीं है तुम्हारे और नंदिने कोई जगड़ा हुआ है क्या नहीं तो नंदिने ने आपको कुछ कहा था नहीं उसने तो कुछ नहीं कहा है लेकिन यह तो मैंने सोचा कि तुम्हें पूछ लूँ बात कुछ ऐसी है नहीं थोड़ी अपसिट लग रहे हैं हो क्या हो कुछ ठीक है तो मैं चलू बेटा ठीक है मास्टर जी तू जी सारह से मेहनत कर रहा है सुरुआ तुने की है मुझे सच पे गर्व है बेटे तुम पर बहुत अच्छे बहुत अच्छे लगे रहो नंदिनी बेटे तीन चार दिनों से तुम मुझे कुछ ज्यादा ही उदास निरास लग रही हो क्या हुआ बेटे नहीं नहीं सर जी ऐसा कुछ नहीं है मुझे भी नहीं बता हुए बेटे क्या हुआ है बोल इटा बोल अरे ऐसा कोई करता है कि बस दो तीन महीनों के लिए गाव आए और लोगों में परिवर्तन की आशा जगा है अरे उसके लिए यहां रुखना पड़ेगा लोगों की सोच को उनके विचारों को समझना देखो बेटे राजवीर पढ़ा लिखा इंसान है कुछ चल रहा होगा उसके दिमाग में जहां तक मैं उसे जानता हूँ तहां तक बेटा वो आसानी से हार मानने वालों में नहीं है धीरज रखो अचलो है सब अधना है इस वक्त हमें थोड़ी धीरज रखनी पड़ेगी इतने सालों तक धर्ती पर केमिकल छिड़क छिड़क कर धर्ती बंजर हो गई है और अगर हम आगे का सोचे तो हमारे लिए फाइदे की बात है और हमारे देश के स्वास्ता के लिए तो है ही हाँ सही कहा है तुमने और गांदी जी भी कहके गये हैं कि सच्चाई की रहा पर चलने वालों को मुश्किलों का सामना तो करना ही पड़ता है पर अंत में जीत हमेशा सच्चाई की होती है चलो नंदीनी मैं तुमें उस दिन तुमें पता है लाइफ में पहली बार मुझे डर लग रहे है डर पर क्यूं यह रहे किसान है यह मेरे भराशेपे मेरी बात मांनते है और अगर उन लोगोंका नुक्सान हो गया तो अरे नहीं हो डोन्ट वारी और वैसे भी कुछ नया करने के लिए हिम्मत चाहिए और जो हिम्मत करता है ना उसका भगवान हमेशा साथ देता है सो डोन्ट वारी इस ओके चलो चलो अजय को करता है कर दो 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 कर अब हम इसे अपने हातों से मसल लेंगे जैसे ही मसल लेंगे वैसे हम छाओं में से सुखा देंगे और जैसे यह सूख जाए वैसे हम इसकी बुआई कर सकते हैं मैं अजाए में से सुखा कर दो अरे तुझे जाना नहीं है क्या यही रुखने का एरादा है तुम्हारा अरे पिता जी मेरी बॉस के साथ बात हो चुकी है मैंने उनसे कहा मुझे थोड़ा काम है इसलिए रुखना पड़ेगा ठीक है हाँ मैं दिली नहीं जाने वाला हूँ क्यों वहाँ पर कोई नौकरी नहीं है क्या तो फिर तुमने अपने पिताजे को जूट क्यों बोला यूकि मैं उनका दिल नहीं तोड़ना चाहता था यूकि वह चाहते थे कि मैं कोई अच्छी नौकरी करूँ और मुझे नौकरी नहीं करनी थी मुझे तो खेती करनी थी सच में सच में मुझे इस गाव मेरेकर जैविक खेती करनी है और तुमारे साथ जिंदगी बितानी है तुम शादी करोगी न मुझे जिल मिल दे दे से हो तक चारूर उजाला जिल मिल दे दे से होता चारूर उजाला दियारे जिल मिला दिया भी जिल मिला अखियों के आचल में खेले मन को वो मत वाला अखियों के आचल में खेले मन को वो मत वाला दियारे जिल मिला दियारे जिल मिला वियारे जिल मिला दियारे जिल मिला हुआना ओओना दिया द्वार पर रखते ही जोले मयूर तो तार मैंना फलक छपकते भागे पल में अंधिया राग्या कहना दिया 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 दालों पर लच्छा के लाली कैसे उसको छुपाँ चंद उतरते आंगल में रेम के रंग रंगाँ दिया रे जिल मिला, दिया भी जिल मिला दिया रे जिल मिला, दिया भी जिल मिला कर दो कर दो कर दो सत्य सुख के नजर आने का मिला मूल खजाना सजीव का जब साथ मिला तो जीवन बना सुहाना मियारे जिल मिला जियागी जिल मिला मियारे जिल मिला जियागी जिल मिला जियागी जिल मिला कर दो कर दो राजबीर ये राजबीर अरे राजबीर अरे सरपांच ने हमारा पानी ही बन करवा दिया सरपांच ओ सरपांच आपने हमारा पानी क्यों बन कर दिया क्यों ना करवाऊं वैसे भी तुझे पानी की क्या दरूरत है जब यूरिया के भी ना चल सकता है फर्टिलाइजर के भी ना चल सकता है तो पानी के भी ना भी चल जाएगा ना तो फिर आप भी सुन लीजिए, आपके बाप को भी बोलकर मैं पानी चालू करवाऊंगा तो जा, कोशिश कर ले, अगर कलेक्टर भी आके बोरेगा ना, तो भी बोल दूँगा साहब जी, मैं इसको तो क्या, पूरे गाउं में किसी को भी पानी नहीं दे सकता और वेसे भी मेरे खिसानों की तो फसल भी तैयार हो चुकी है, उनको पानी की जरूरत भी नहीं है तू गाए के गोबर से खाद पेदा करता है ना, तो तू अपनी गाएं को खेत में पिशाब करा के उनी से अपनी सिचाई करा ले, जा तो फिर आप भी सुन लीजिए, अगर आप पानी नहीं दोगे तो हमारी फसल नहीं होगेगी, आप ऐसे ब्रह्म में मत रहना राजवीर, क्या करेंगे बेटे, ये बिना पानी के तो पूरी फसल जलकर राख हो जाएगी हमारी मेनत, हमारे पैसा, हमारा समय, कुछ भी काम का नहीं रहेगा, क्या करेंगे इस तरह से जो हम सरपंच के विरुद जाएगे, वो तो हमें परशान करने वाला ही है अरे, पर अब हम करेंगे क्या ऐसा है तो सरपंच को जाके मैं समझाता हूँ नहीं पिताजी मास्टर जी आप मुझे ये बताईए हमारे गाव में कितने कुवे बच्चे होंगे बैटे कुवे तो बहुत सारे हैं पर जब से पानी घरगर पहुंचने लगा है तबसे सभी कुवे बन पड़े हैं तो अब हम वो सारे कुवे खोल देंगे अब धर्ती माता ही अमारी खेती को पानी देंगी हाँ राजवीर सही कह रहा है देखो इस सरह के पाइप लगाएंगे और इसे कहते है टपक सिंचाई इसकी वज़ा से कुवे के कमपानी से भी हमारी खेती हो सकी अब हमारी खेती हमारी खेती है अब हमारी खेती है अब सुनिये, मोटर के कारण कुवे में मोजूद पानी इस मशीन में फिल्टर होगा और फिल्टर होने के बाद इस वॉल्फ को खोलने से तपक सिंचाई पद्दती से फसल को पानी मिलेगा और पानी की बचट भी होगी हुँ हुँ देखो अब हमारी फसल को पानी के द्वारा जिवमृत मिल जाएगा अरे कल तु आने वाली है ना आजा आजा और अमारी नतनी को भी साथ में ले आना हां मैं गंभीर को बोल दूंगा वो तुझे लेने आ जाएगा ठीके रखता हूं गंभीर और हम वहीं के वहीं रह जाए अच्छा बापू जाओ जी बापू अब हमारी फसल को पानी के द्वारा छा सम्रित मिल जाएगा खब आएगे नाना जी अरे मेरा बच्चा जैस्री कुष्ण अरे सुखीर है सुखीर है कैसी है तू लामाद जी कैसे है वो एक्तम ठीक है अरे मेरी प्यारी बेची है आजाओ आजाओ अंदर आजाओ सब लोग अंदर आजाओ देखिए 15 लिटर पानी में एक लिटर निमास्त्र दवाई मिलानी होगी कि अचस्पाओे ढाओ जिमास्त्र देखिप है काणी की बेंचे है व 두 Wür प्याओ आजाओ कि अधnousbud वा बेटा वा तुमने जो कहा वो करके दिखाया मुझे तो पता ही नहीं था कि ऐसी कोई टेकनोलोजी भी आ चुकी है जिससे जैविक खेती करके अच्छी फसल उगाई जा सकती है और तो और वो भी कम महनत में पिता जी यह सब वही है जो मैं दिल्ली में सीख के आया हूँ यह सब तो ठीक राजवीर पर अपना माल खरीदेगा काउन खरीदेगा चाचा कोई तो खरीदेगा जिसको केमिकल वाली सबजियों से नफरत होगी मास्टर जी अब मुझे वाकेई चिंता हो रहे है कि हमारी फसल का करेंगे क्या बहुत मुश्किल से तीन-चर गाउवाले हमारे साथ जुड़े थे और अगर उनका नुकसान हुआ तो तो गाउवालों को जैवी खेती के बारे में समझाना बहुत मुश्किल हो जाएगा मुझे अब कुछ नहीं समझ में आ रहा है मैं क्या करूँ तुम्हारी बात तो सही है बेटा कई बार जिन्दगी में हम लोग सही हैं वो साबित करने के लिए सिर्फ एक ही मौका मिलता है और अगर उसमें भी सफल ना हुए तो बहुत ज़्यादा कठिन हो जाता है इस सरपंज के कहने पर एन जे सूपर मार्केट वाले हमारा सारा सामान खरीद लेंगे सब सबजी खरीद लेंगे इस बात में कोई दम नहीं है अरे आप लोग चिंता मत कीजिए सब कुछ ठीक हो जाएगा कोई तो होगा ही न जिसे रसायन वाला नहीं पर गुंडकारी सबजीया और अनाज खरीदने होंगे शाबश बेटा तुमारी बात मुझे अच्छी लगी हो मुझे लग रहा है कि ये उपर वाला हमारी धीरच और हिम्मत की कसोटी कर रहा है हम सब उस पर भरोसा करके हिम्मत से आके बढ़ेंगे तो एक ती नहामें जरूर सफलता बेले की बेटा है हिम्मत मर्दा तो मदद खुदा उसके घर पर देर है पर अंधेर नहीं है अरे राजबीर आरे राजबीर अरे देखो तो सही कौन आया है और क्या कहना चाहता है यह हमारे राजबीर है और यह उनके पिता जी नमस्ते हम लोग गवर्मेंट की तरफ से आये हैं आप जेविक खेती करते हो ऐसा हमने सुना है हाँ करते हैं अभी अभी प्रयोक शुरू किया है क्यों सरकार ने इस बार यह तै किया है कि सरकार जिस जगह पे जेविक खेती और सब्जियों का उत्पादन किया जाता है उस जगह पर नई दुकान की शुरूआत की जाएगी और उसके लिए जो लोग जैवी खेते द्वारा अनाच और सब्जियों का उत्पादन करेंगे उन लोगों की सब्जियों की और अनाच की खरीदी सीधी सरकार के द्वारा की जाएगी गुद मॉर्निंग मैम मैम? आप इनको मैम क्यों बुला रहे हो? अग्चलि आम अन ओफिसर औफ अग्रिकल्चरल डिपार्टमेंट वैसे तो मैं एक रिसर्च के लिए यहाई थी उस रिसर्च में ऐसा था कि ये गव्मेंट हर एक राज्य में और गानिक स्टोर के शुरुआत करने वाली है और उस और्गानिक स्टोर में सिर्फ और्गानिक तरीके से उगाए गए सबजी और अनाज मिलेंगे और लोगों को पता चल जाता? तो और्गानिक स्टोर में भी करप्शन और मिलावट शुरू हो जाती और किसी को पता ना चले? इसलिए ही गवर्मेंट ने अंदर के लोगों को भेजा specially observe करने के लिए और जब फसल कट जाएगी तो गवर्मेंट के लोग ही आएंगे सारी सबजیا और अनाज खरीदने के लिए मतलब हम लोगों को सिर्फ अनाज और सबजयों का उत्पा दुन करना हाँ कि उसको बेचनी की नियंक्त कि हमारे नहीं हमें की हुद करें वही शाषी बात है ना हम सब हिसाभ दे देते हैं अपनी अपनी प ilsलाओ क इन सारी बातों से तुम्हारे और मेरे रिलेशन्स पर कोई असर तो नहीं पड़ेगा ना तुम्हारे लिए मेरे फीलिंग्स एक्दम रियल है और मुझसे कुछ कहा ही नहीं जा सकता था मैं इतनी बंधी हुई थी I hope you understand and I'm really sorry Nana ji Oh my child मुझस करो मुझस करो संभाल के खारां से इस बार तो सारी फसल तयार होते ही बिग गई और वो जो एन जे सुपर मार्केट वाले है ना उन्होंने सारा माल खरे दिलिया अरे वा बहुत सारी कमाई हुई इस बार खेती से बहुत सारी हाँ हाँ ईहाँ.. बेटा मैं कुछ ऐसा सोच रहा हूँ कि इस बार मैं मांसी को साइकल ला कर दूँ हाँ पापा वो भी गेर वाली मांसी को साइकल बहुत ज्यादा पसंद है ना मांसी बेटा मांसी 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 कहां गए अरे अपी तो यही थी मांसी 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 बेटा क्या हो बेटा मांसी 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 हुआ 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 है हुआ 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 है सरपन चाचा क्या हुआ नाती को हम लोग आज खेट पे गए थे वहां उसने कच्छा आम खाया फिर पता नहीं क्या हुआ वह बेहोश हो गई और हम लोग जल्दी जल्दी उसे यहां ले आए हुआ हुआ है हां हां सब ठीक है इसे तो फूट पॉइजिनिंग हुआ था यह तो रसायनों के इस्तमाल से होता है यह तो अच्छा हुआ कि आपने समय रहते इसे अस्पताल ले आए नहीं तो जान जाने की भी संभावना थी किसान नासमज होकर लालच में आ जायता पूरी दुनिया में अंदकार चाह जाता है और मेरा कोई रदा आपके खिलाफ जाने का नहीं था मुझे तो आपको साथ में लेकर चलना था अभी भी समय है चाचा जो हम जैवी खेती की तरफ नहीं मुड़े न तो पूरे देश में ये बिमार्या फैल जाएगी आज में सरपंज द्रड प्रतिग्या लेता हूँ कि मैं और मेरे गाउं के सारे किसान बाई बहन रासाइने खेती छोड़कर हम सब लोग जैवी खेती अपना लेंगे मैं गंबीर को आज और अभी कहता हूँ कि ये जेर की दुकान बंद करें बंद करो बेटा तुम कब जाने वाले हो टिकिट हुई तुम्हारी हा मा बस एक दो दिन में राजवीर मैं क्या कह रहा था कि क्या तुम्हारा जाना जरूरी है देखो ना कितनी अच्छी फसल आई है यहां तुमने गाउं के लोगों को नया रास्ता दिखाया तो मैं सोच रहा था कि तुम यही रह जाओ और वैसे भी खेती सदियों से सम्रिध व्यावसाय रहा है औ और खेती हमें सब कुछ देगी तो क्या तुम्हारा नौकरी करना जरूरी है अरे इसमें हसने की क्या बात है मैंने कुछ गलत कह दिया नहीं नहीं पिताजी आपने कुछ गलत नहीं खा पर मैं कही जाने ही नहीं वाला था मतलब लगर में आपने नौकरी चोड केह Issus मैं क्लियर था कि मुझे आरे नहीं नहीं करनी है और पिताजी आपने मालिकी छोड कर गुलामी क्यू करें अमुझे तो कहीं जाना ही नही था इदर पर्मन शिफ्ट होने ही आया था और पिताजी आपने मुझे आने के साथ ही पूछा ना, कि तुझे कोई अच्छी नौकरी मिली की नहीं, और तब मैंने आपको मना कर दिया होता ना, तो आज तक मुझे आपको समझाने का मोका ही नहीं मिलता, कि खेती हमारा कितना समरुद्ध वेवसा है, और पिताजी अब देखना, रासाइने खेती पर प्रतिबंद करके पूरे राज्य को और गानिक स्टेट डिकलेर किया है, और हाँ, ये जो बड़े-बड़े कमपनियों वाले हैं न, ये हमारे पास से सबजिया और अनाज हमसे कम दाम पर खरीते हैं, और मार्केट में एकदम महेंगे भाव में बेचत अगे तो मुनाफा का मुनाफा और इसे मुल्यवर्धन कहते हैं, अगर ऐसा हुआ न, तो पूरे गाउं में क्रान्ती आएगी, और पूरे गुजरात में और पूरी दुनिया में हमारे गाउं की मिसाल दी जाएगी, और हाँ, अब तो गुजरात सरकार ने भी और गानिक इनिवर्सिटी के स्थापना करके, और ग्यानिक खेती को आगे बढ़ाने का फैसला किया है, ये सब तो ठीक है, कब से खेती-खेती की बात कर रहे हो, भाई, आपकी नेव स्टोरी कहा तक चली हो, तो बताओ, जय जय दो माता, मैया काम देनू दो माता, जय जय दो माता, मैया काम देनू दो माता, विश्व मात दुख हरता, देता सुख शाता, मैया काम देनू दो माता, जय जय दो माता, मैया काम देनू दो माता, जय दो माता, मैया काम दो माता, जय दो माता, जय दो माता, जय दो माता, मैया काम देनू दो माता, जय दो माता, जय दो माता, जय दो माता, जय दो माता, चामृत पियाए नंदी करता नंदन बन तब नम सरजन हो जाता मैना लग सरजन हो जाता जै जै दो माता मैना खान देनू दो माता सूर्य पोत्रिन सर्व मंगला जाम धेनू को पियाँ मैया काम धेनू को पियाँ गौमए बस्ति लाक्ष्नी है संस्थार उन्न की दाता मैया काम धेनू दो माता जै जै दो माता मैला खान देनू दो माता जै जै दो माता मैला खान देनू दो माता जै जै दो माता मैला खान देनू दो माता झाल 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 झाल